जी बेटा गूड इवनिंग बेटा हमारा टॉपिक चल रहा था प्रोबबिलिटी का और लास्ट क्लास में हमने टाइप नंबर 11 को कम्प्लीट किया था और आज की क्लास बेटा हम बात करने वाले हैं टाइप 12 के बारे में विच इस रिलेटी टू प्रोब्लम बेस्ट उन ज इंट प्रोबबिलिटी क्या होती है और इसके लिए हमें को सा प्रोसीजr давно करें हैं मशर्य ऩप्रestry बात करें हैं कि सबसे पहले आपको इसे प्रॉबबबियटी केट करने हैं प्राइरी प्रोबिटीज को हम जेंद डिकूरेंगे probability of event A, probability of event B and the probability of event C और सबसे important point यह है कि यह जो तीनों events है यह वेटा mutually exclusive होंगे और and exhaustive यह तीनों event कैसे होंगे mutually exclusive and exhaustive कहने का मतलब यह है इन तीनों events की probability का जो sum है बेटा वो one के equal होगा यह मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ exhaustive event की case में probability का sum बेटा one के equal होगा ज़रूरी नहीं है यह तीन event होंगे तीन से बेटा ज़्यादा भी हो सकते हैं चार भी हो सकते हैं पांच भी हो सकते हैं जितने भी events होंगे उन सब की probability का sum किसके equal होगा बन के equal होगा और इसको क्या नाम दिया गया है प्राइरी probabilities उसके बाद बेटा जो इसका second step है आपका देगे second step में क्या कहता है calculate conditional probabilities उसके बाद बेटा एक common event होगा उस e event की help से हम conditional probabilities calculate करेंगे e upon a probability of e upon b probability of e upon c ठीक है conditional probability को बेटा हम किससे represent करते हैं e upon a कहने का मतलब probability of happening of event e after happening event a ऐसे ही probability of happening of event e after the happening of event b similarly the probability of happening of event e after the happening of event c ऐसे बेटा ये चलता रहेगा उसके बाद आपको क्या करना है joint probability बेटा calculate करेंगे joint probability निकालने का formula है priory multiplied by condition priory और बेटा conditional को हम multiply करेंगे तो हमारी joint probabilities आ जाएंगी और उसके बाद बेटा आपको क्या करना है जो हमारी joint probabilities होंगी उसका क्या कर देंगे summation sum कर देंगे और वो बेटा आपका answer होगा इसको बेटा आप एक table की help से भी कर सकते हैं हाँ जी देखिए कैसे करना है यहां पर बेटा पहले आप लिखेंगे एक table बना ली दिएगा उससे बिल्कुल easy हो जाएगा event यहां बेटा लिखेंगे event a b c d जितने भी बेटा इवेंट है मैं तीन इवेंट है जूम करके चल रहा हूँ तीन इवेंट है a b c यहां बेटा उनकी priority probabilities सबसे पहले आप priority probabilities लिखेंगे priority probability को बेटा किस सरी प्रजेट करने आप इवेने बताया probability of event a probability of event b probability of event c और सबसे important बात यह है इन सभी का जो sum है priority probability का वो one के equal होना चाहिए उसके बाद बेटा निकालेंगे conditional conditional probabilities कैसे निकालने आपको conditional probability निकालने के लिए आपको event assume करना पड़ेगा e तो e upon a पहले calculate करेंगे probability of e upon b and then probability of e upon c यह हमारे conditional probabilities आ जाएंगे उसके बाद आपको एक कोलम और बनाना है joint probability का अब joint probability बच्चों कैसे calculate करते हैं जो आपकी priority probability है यानि की column number two and the column number three two columns को multiply करेंगे यह आपका first column है यह second column हो गया यह third column हो गया और यह fourth तो fourth column की जब आप calculation करेंगे तो उसमें second column and third column को बच्च आपको multiply करना है तो multiply अगर मैं करता हूं तो क्या आ जाएगा probability of event a into probability of event e upon a फिर बेटा यह बनेगा probability of event b into probability of event e upon b then probability of event c into probability of e upon c और फिर बेटा इसका sum कर देंगे इसका sum करके जो भी आपकी value आएगी इन तीनों का sum करके वो आपका answer होगा यह हमारी required probability है required का मतलब जो आपको calculate करनी थी बेटा वो answer आ जाएगा ठीक है तो अभी तो हो सकता है बेटा आपको छोड़ा सा एक layout में ने दिया है अभी जब हम इसके sum करेंगे उस sum से आपको सारी चीजे clear हो जाएगी और सभी बच्चे वेटा chat box में मेरे साथ साथ लिखेंगे calculations ठीक है मुझे भी पता लगना चाहिए कि मेरे बच्चों को question समझ में आ रहे हैं ठीक है चलिए start करते हैं देखो बेटर सबसे पहला सम्में ले रहा हूं ए बैग चंतेंस फाइव रड़ द्री बैक बोल्स and a second bag contains four red and five black balls one of these bag is selected and a draw of two balls is made from it what is the probability that one of them is red and the other is black and second part में बोथ red देखिए बिटा कैसे करेंगे पहले मैं इसका first part करूँ है देखो पहले कैसे करना है आप पहले क्या करेंगे यहां पर आप तो दो bags वेटा की बन है तो पहले मैं bag one लिख रहा हूं bag one के components क्या हैं five red balls and three black balls eight balls है और bag two में bag second contains four red and five black balls यानि कि वेटा nine balls है ठीक है अब सबसे पहले देखो क्या करता है one of these bags is to be selected दोनों bag में से वेटा एक bag select करना करना क्या कहा है मैं लिख देता हूं पहले तो हमें one bag is to be selected और फिर बेटा selected bag में से बोल निकालनी है कितनी बोल निकालनी है two balls हांजी वेटा फ्रॉम दा selected bag two balls are to be drawn हांजी वेटा जो भी bag select होगा उसमें से दो बोल निकालनी है और कौन-कौन बोल होनी चाहिए one red and one black first case में ले रहा हूं भी उसमें क्या लिखा हुए एक बोल तो बेटा रेड होनी चाहिए और एक ब्लेक यह वेटा ध्यान से पढ़ना है कई बार ऐसे लिखाओगा फर्स्ट रेड और सेकिंड ब्लेक ओटर मेंशन करतेगा बट यहां ओटर मेंशन नहीं किया वह जस्त यह लिखाओए one is red and other is black तो कैसे करेंगा देखिए इस question को करने के लिए पहले विटा आपको क्या करना है पहले तो देखो बैग का selection करना है तो पहले मैं लिख लेता हूं पांजी विटा probability of selection of first bag बैग first के selection की बैटा probability निकाल लिए बैग वन के selection की probability को मैं किसे रिप्रेजेंट कर रहा हूं पीए अब बैटा एक बात बताओ मेरे सामने अगर दो बैग रखें इस बात की तोर दोनों बैग एक जैसे है और इस बात की probability कि मैं बैग 1 को उठाऊंगा या बैग 2 को उठाऊ और दुनों के एक्वे लिक्वे चांस और टीक है, 50-50% यहां पर दो बैग है तो यहां पर वेटाधक के select होने के कितने चांस होंगे 1 by 2 अगर तीन बैग होते हैं तो 1x3, 4 होते हैं तो 1x4, हम यह मान के चल रहे हैं कि सभी के सभी बैग identical है, एक जैसे दिखने में, ऐसा नहीं है कि कोई किसी बैग के उपर diamond लगे हुए है अगर किसी बैग के उपर diamond लगे होंगे तो मैं तो उसी को उठाऊँगा, जिसके उपर diamond लगा हुए है हम यह मान के चल रहे हैं कि दोनों बैग एक जैसे हैं और दोनों बैग में से किसी एक बैग को सेलेक्ट करना उता बैटा कैसे चांस इकवल चांस होंगे 50-50 परसेंट तो प्रॉबबिलिटी ऑफ सेलेक्शन ओफ बैग तू बैग तू के सलेक्ट होने के चांस भी बैटा कितने है यह बैटा हमारी कौन सी प्रॉबबिलिटी आगी प्रायरी इनको कौन सी प्रॉबबिलिटी बोलेंगे प्रायरी प्रॉबबिलिटी और इन दोनों का सम भी बैटा चेक कर लेना इन दोनों का सम बन होना चाहिए तो इन दोनों का सम भी बन है चलिए अब बैटा कंडिशनल प्रोबबिलिटी निकालेंगे के लिए अब यह देखो किया है जिस भी बैक का सेलेक्शन करना है उसमें से कितनी बोल्स निकालनी है तो यहां पर बैटा मैं लिख देता हूं लेट इस दा इवेंट ओप एक इवेंट में ओड़कर ना पड़ेगा उन रड़ Запाब्ट जो भी डैग हम सेलेक्ट करेंगे उस सेलेक्टिड डैग में से हमें क्या नहीं करना आप अब यह समक 3 सटेटमेंट में करों लिखा हुआ है। कुछ मैंने ही दिखा हुआ है। तो एक बात मुझे चैट वोक्स में रिप्लाई चाहिए आप सभी का, मैंने आपको क्या बताया था, जब कुछ भी गीवन ना हो, तो हम क्या एजिम करेंगे, बताओ, सभी बच्चों के रिप्लाई आ रहे हैं, हाँ जी बटा, हम क्या एजिम करेंगे, बिदाओट रिप्लेस्मेंट, लो मैंने लिख दिया यहां पर, विदाओट रिप्लेस्मेंट हम, एजिम करेंगे, चलिए, अब ये इसकी प्रोबबिलिटी नहीं का आपके, देखे, प्रोबबिलिटी ओव इवेंट, पी उपोन अब से लेक्शन को, हम ने एका पर ये क्या है, इसको हम ऐसे रिड करेंगे, probability of getting one red and one black ball from first bag या after selection of first bag अब यह देखो, यहाँ पर मैं बैटा combination का इस्तमाल कर सकता हूँ combination की दो शर्ते होती है एक तो without replacement होना चाहिए और एक events की happening का order mention नहीं होना चाहिए यहाँ देखो, events की happening का order mention नहीं है one red and one black लिखा हुए अगर यह लिखा होता, first red and second black वहाँ पर आप combination का इस्तमाल नहीं कर सकते बट लिखा क्या हुए, one red and one black वो आप combination का इस्तमाल कर सकते है तो यहाँ बैटा कैसे करेंगे देखो हमें first bag में से, eight में से कितनी बोल निकालनी है two, eight c two और उपर बैटा क्या लिखेंगे देखो five red बोल थी और हमें कितनी red चाहिए, one red five c one यहाँ पर बैटा three black थी और हमें one black चाहिए, देखो three black है और हमें चाहिए कितनी one three c one इसकी बैटा calculation कर लिए यह बैटा उपर तो five into three नीचे बैटा आजाएगा, eight into seven divided by two, यह into two कर देते, तो यह बैटा आपका बनेगा, 30 upon 56, या two से cancel करेंगे, 15 upon 28, यह बैटा आपका, अब लिखे, probability of event e, यानिकी probability of getting one red and one black ball after selection of second bet, इसमें भी हम नीचे के लिखेंगे, 9c2, नीचे तो बैटा आजाएगा, nine, nine में से मैं two बोलनी कालनी है, अब यह देखिए, एक red है, एक black, red कितनी है, four, four c1, और एक बैटा black है, five c1, five c1, तो इसको बैटा calculate कर लेते, four into five, into two, और नीचे बैटा nine into eight, इससे calculate की जिए, यह बैटा eight से eight cancel हो जाएगा, five upon nine आजाएगा, five upon nine, ठीक है जी, बताइए यह अंतर, calculation बैटा चेक कर लेना, ठीक है, कई बार calculation में mistakes हो जाती है मेरे से, बट हमें procedure सीखना है, कैसे हमने चीजों को calculate करना है, calculation mistake हो भी जाती है, तो it's not a big problem, चलिए, यहाँ तक बैटा बताओ clear है, अब बेटा देखो, priori probability भी हागी, conditional, तो हमें क्या करना है, हमें निकालने है, probability of getting one red and one black, अब बेटा आप एक table बनाएंगे, ठीक है जी, आपके पास इस question में दो cases देन, first bag select हो जाए, और उसमें से कौन सी बॉल निकलाए, एक red एक black, या second bag select हो जाए, और उसमें से एक red और एक black बोला जाए, तो यह तो बेटा हमने probability evaluate कर ली, अब हमें final answer कैसे निकालने, तो उसके लिए बेटा एक table बना लेते हैं, देखिए, table के लिए बेटा space बना ले पहले, यह चलिए मैं इसे delete कर रहा हूँ, 15 by 28, 5 by 9, लोड़ यह हमारा आया था, यहां मैंने लिख दिया इवेंट, यहां मैंने लिख लिए इवेंट, इवेंट कौन कौन से, इवेंट A, B, फर्स बेक सेलेक्ट हो जाए, सेकेंड, दूसरा प्राइरी प्रोबिलिटी, प्राइरी प्रोबिलिटी बेक के सेलेक्ट होने की, हमने निकाल ले थी, 1 by 2, 1 by 2, यह हमारी कौन सी प्रोबिलिटी है, कंडिशनल, अब बेटा हम निकालेंगे, जॉइंट, जॉइंट प्रोबिलिटी आपको कैसे कैल्कुलेट करनी है, इन दोनों को बेटा मैंटिप्लाई कर दो, इन दोनों को बेटा एड कर लो, इसका मतलब समझे, इसका मतलब है, फर्स्ट बेक सेलेक्ट हो जाए, और फर्स्ट बेक में से एक रेड और एक ब्लैक बोल आजाए, ठीक है, और दूसरा क्या था, फर्स्ट सेकिंड बेक सेलेक्ट हो जाए, यह सेकिंड बेक के सेलेक्ट होने की प्रोबिलिटी है, और उसमें से कौन सी बोल आजाए, वन रे प्रोबबिलिटी आजेए रिक्वाइड प्रोबबिलिटी का मतलब प्रोबबिलिटी वेटिंग वन रेट एड अधर ब्लैंग इन दोनों का विटा सम करेंगे हम 15 अपॉन 56 प्लस 5 अपॉन 18 तो इसका विटा लेकर जो भी आएगा वह आपकर लीजिए गा लेकर लेना आता ह है लीजिए चलोब कर लेते हैं इसको सैंवन यह बिटा कैंसल हो जाएगा पाई जीरो फॉर बिटा एलसी माज़ेगा और उपर बिटा करेंगे तो यह आएगा आपका एक सो पैंटिस और यहां पर आ जाएगा एक सो चालीज यह बिटा आपका बनेगा तू सैंटिफाइल अपॉन फाइज जीरो पॉर यह मारा आंसर हो जाएगा ठीक है जी यह बिटा आपका फाइनल आंसर हो में बताएगे अब इसी सम्का मैं सेकिंड पार्ट ले रहा हूँग इसी सम्के सेकिंड पार्ट में क्या पुछा हूँ है बहुत रैड बोस देखिंगे कैसे करें इसी इसी सम्का सेकिंड पार्ट है बहुत रैड बोस तेखिए मेरे दon ago effасть लेक्ट जरना हैं तो पहले आप वही प्रबवल प्रोबिलिटी लिख लेगे तो फिशुद्वी बना रहा हूं इसमें पेले आपने प्रफ Серг करके फिर टेबल बनानी है हमेशे तो यहां पे मैंने लिख दिया event कौन सा इसके बाद कि यहां पे लिख ऊगई यह प्राइरी probability के प्रायरी probability प्रायरी probability का मतलँ सुछ फ्रस्ट वैग उने की प्रोड़ेटी59 बेट यह सेकेंड बैक हो जाता है और फिर्स्ट वैंग में से आपकी टोटल वोल ए एट और आपको निकालना है दोनों की दोनों रेड तो कैसे बनेगा ऊपर लिखेंगे फाईड़ सी टू और नीचे बैटा आएगा एट सी टू ओ तीक है जी दोनों की दोनों रेड बोल चाहिए रेड के फेवर म तो रेड के सेवर में कितनी है इससे बेटा कैलकुलेट कर लिए यह आएगा आपका 20 अपॉन 56 और यह बेटा बनेगा 12 अपॉन 72 और इसको फर्दर अगर हम कैंसल करें तो यह बेटा बनेगा 5 अपॉन 14 और यह 1 अपॉन 6 यह बेटा हमारा इवेंट हो गया यह प्रायरी प्रोबबिटी हो गई यह कंडिशन अब बेटा निकाल लेते हैं जॉइंट जॉइंट के लिए आपको बताया था मैंने कौन कौन से कोलम को एक सेकेंड कोलम और एक थर्ड कोलम को और 1 by 2 into 1 by 6 1 upon 12 यह बेटा टाइप मोस्ट इंपोर्टेंट है एक्जाम पॉइंट अब इन दोनों का सम करेंगे तो हमारी रिक्वाइड प्रोबबिलिटी आ जाएगे रिक्वाइड प्रोबबिलिटी 5 by 28 प्लस 1 upon 12 इसका वेटा एलस्यम लेंगे 28 and 12 का एलस्यम बेटा ले इस तरीके से आपको दोनों सम्थ हमने कर लिए ठीक है बताईए टेबल बनाते बीच में आपने लाइन स्ट्रोब कर देनी है यहां पर इस तरीके से आप टेबल बनाएंगे हां जी बेटा पताईए यहां तक क्लियर है चलिए अभी और बेटा प्रेक्टिस करेंगे है है देकिन नेक्स में के गएता है एपर्स कंटेंस फोर सिल्वर एड़ वन को पर कोईन अधर पर्स कंटेंस त्री सिल्वर एड टू कोपर कॉइं वन ओफ दापर्स की तो हांज वेटा देखो बिलकुल इसी सम है हांज वेटा यहां बहले मैं ले रहा हूं पर्स वन एक पर्स है उसमें और सिल्वर कॉइन है और एक वेटा कोपर कॉइन है तो टोटल कोईन कितने होगे वेटा ऐसे पर्स टू में पर्स टू के अंदर ट्री सिल्वर कॉइन से और टू कोपर कॉइन है गर्था कितनी होगे तो अब पेटा मैं एक टेबल बना लेता हूं पर्स के selection की probability को हम किस से represent करेंगे देखिए इस तरीके से लिखना है first first और second first और यहां वेटा event first first के selection को मैंने किसका नाम दे दिया event A और second first के selection को event B अब इन दोनों event की probabilities नहीं का लेते प्रोबैडी को बिटा क्या बोलेंगे primary, primary probabilities प्रोबैडी हम निकालेंगे तो बिटा दो पर्स हैं दो पर्स मैंसे आगर मुझे एक पर सलेक्ट करना हो तो उसके चांस्टिस कितने हैं लबाइटो और दूसरे पर्स के सेलेक्षन ये बाद प्राइड ये पर्भाइबिटी निकालने के बास आप लिए पर्स का सेलेक्षन तो हो गया इसका संहमेशा मippi बना अनाटी यह यह ज्याना अगÎो यहाद है इक क्वैट जो ठ्वच्ट इस अउन निक और वी कॉछ सबसे पहले इंड है में वैं हमने क्या था फॉर्ड का सेलेक्शन इनः कि देखो वीश earliest 1st first के selection होने के बाद उसमें से silver coin आने के chances कितने हैं 1st first में से silver coin कितने favor में 4 और total coin 5 तो probability कितनी वह भी बता हो 4 upon 5 तो यहां बेटा लिख देंगे 4 upon 5 उससे पहले आप एक काम कर लिजिएगा यहां लिखे देना, let E is the event of getting silver coin, तो यह जो मैंने निकाला है, यह B E upon A है, ठीक है, इसको क्या लिख सकते हैं, यह B E upon A, यानि की probability of getting silver coin after selection of first purse, ऐसे ही यहां लिखाओ कि probability of getting silver coin after selection of second purse, यह बिटा है, पर्स के selection की probability, फर्स के selection की यह second purse की, और यह conditional probability है, getting a silver coin, अब देखे, second purse है, silver coin आने के, second purse में बिटा silver coin के favor में है, three, और total coin केतने है, five, first में तो देखो four थे, और total five, four upon five, second में बिटा three upon five, यह हमारी conditional probabilities आ लिए, अब बिटा क्या निकालेंगे, अब निकालेंगे joint probability, joint probability का मतलब हमें तो probability निकालनी है, जिसमें purse का selection भी किया हो, और coin भी निकाला हो, यह तो बिटा purse का selection हो गया, और यह coin निकालने की, तो दोनों काम करने हमने, दोनों के बीच में क्या है, end, और end के लिए बिटा मैंने बताया था, multiplication होता है, ठीक है, पहले तो हमने purse का selection कर लिया, और first के selection की बाद coin draw करने की, तो अब joint probability कैसे निकालेंगे, दोनों को multiply करेंगे, क 4 by 10, और second case में 1 by 2 into 3 by 5, यह बिटा हो जाएगा, 3 by 10, तो दोनों का बिटा sum कर दीजिए, यह हमारी required probability का मतलब, probability of getting silver coin, यह दो cases बिटा बने थे, first case और second case, या तो first case हैपन होगा, first case का मतलब, first one select हो जाए, और उसमें से silver coin आ जाए, या second case select होगा, first be select हो जाए, second first select हो जाए, और उसमें से कौन सा coin आ जाए, silver, तो दोनों को बिटा add कर देंगे, 7 by 10, यह हमारा final answer, पताइए, clear है, आजी बिटा, देखिए, और sum लेते हैं इसी type का, हाँ जी बिटा, पढ़िए इस सम को, इस सम में बिटा क्या कहता है, एक जार कंटेंस, एक जार के अंदर, फोर एड़ बोल्स हैं, और फाइब ब्लू बोल्स है, और एक सेकेंड जार है, जिसमें टू रेड़ बोल्स हैं, थ्री ब्लू बोल्स है, तो फस्ट रेड़ में टोटल हैं, कितनी बोल्स, नाइन, और सेकेंड जार में टोटल हैं, ट्रांसफर करने के बाद फिर सेकेंड जार से वने बॉल निकाल लिए इन कलर जो हमने सेकेंड जार से बोल निकाल लिए वो रेड कलर की होनी चाहिए प्रेल थे बना लेते हैं लो बीटा दो जार आ वे देखिनि सब्सक्राइब करएं के पूर पोर रेड और इसमें गेंक रेड को इसको नाम दे दिया हमने लेए इसको नाम दे दिया सेटिंड आ और ब्लू बॉल्स व्याटा कितनी है लू बॉल है फाइट ब्लू इसके अंदर फाइट ब्लू बॉल्स है और इसके अंदर फ्रीगर भॉल्स है अब देखे क्या कहता है हमने फर्ष्ट जार में से एक बॉल सेकंड ़र पेले प्लेस कर दिया है कि एक ker कर दी वस्दार से अपर यह नीनी कों सी मोल्ट रांसफर तो यहां पर दोगें पूर्प 2 वन बॉल हम टोबशन यह खआ हैं हैं है त्रम जार हो यह देखो जो एक से नियों जो जोड़ कि वहकि हो क्योंकि फर्स जार में हैं दो पलर की बॉल और एक बॉल हमें ट्रांसफर करनी है तो आप यहां पर लिखोगे ट्रांसफर बॉल तो इस तो देखें कैसे करेंगे तो पहले मैं फर्स्ट के से ले लेता हूं यहां पर रेड़ बॉल जो ट्रांसफर की गई है वह रेड़ की बॉल को फर्स्ट बैक से में निकालना होगा उसको बिटा मैंने इवेंट एक नाम दे दिया और सेकेंड अगर हम्यारी फर्स्ट जार से ब्लू बॉल आती है उसको मैंने इवेंट बी का नाम इसको मैंने नाम दे दिया पी अच्छा साथ में मैं एक इवेंट और ले रहा हूं प्रोबेबिलिटी ओफ यह देखो फर्स्ट जार से सेकेंड जार में जो ट्रांसफर की है वह हमने कौन सी बोल ट्रांसफर किया रेड अब हमें सेकेंड जार से बल एक बोल निकाल नहीं और वह कौन से किलर की होनी है लेट इस आइवेंट गेटिंग रेड बॉल सेकेंड जार साथ ट्रांसफराम होने के बाद सेकेंड जार से हमें कौन से किलर की बोल निकाल नहीं है रेड लग की पहले तो बिटा यह देखो प्रॉष्ट जैर आपने डॉट नीकाल ली उसकी प्रोबिविएटि फार वह बोरेड जार में चली तो इसकेंड जार में क्या पोजीशन हो जाए मैं पहले थी टू रेड थी ब्लैक टू अहले थी अगे क्योंकि transfer हमने कुछ सी color की बोल की है red तो यहां 3 red और 3 blue हो जाएगी 3 red बोल हो जाएगी और 3 blue तो total कितनी बोल हो जाएगी 6 ठीक है जी अब हमें निकालना क्या है हमें निकालनी है red color की बोल second jar से तो उसको ऐसे लिखेंगे probability of e upon a इसका मतलब क्या है probability of getting red ball from second jar after transferring one ball from first jar तो first jar से आपने red ball इसमें transfer कर दी है यहां 3 red और 3 blue हो गई और हमें चाहिए कौन सी red color की तो 3 by 6 आ जाएगी देखो red के favor में 3 हैं और total 6 हैं तो 3 by 6 ऐसे ही बटा अब second case क्या बनेगा अभी हमने यह assume किया था कि first jar से second jar में जो ball transfer की गई है वो red color की है तो दूसरा blue color की भी हो सकती है अब बेटा इस पे आ जाते हैं अब मैं लिख रहा हूँ probability of getting blue ball from first jar first jar से बेटा जो ball transfer की गई है वो blue color की बोले तो blue color की बोल आने की probability बताओ कितनी है blue color की बेटा फर्स्ट jar से आने की probability बताओ 5 by 9 अच्छा अब यह देखो first jar से जब second jar में blue ball जाएगी तो second jar में कितनी हो जाएगी अच्छा जाएगी बेटा पहले टू रेड और थ्री ब्लू थी ना अब कितनी हो जाएगी रेड तो टूई रहेंगी और ब्लू फोर हो जाएगी तो टोटल सिक्स बोल हो जाएगी और हमें कौंसी निकालनी है हमें बेटा निकालनी है second jar से रेड कलर की ठीक है तो देरफॉर प्रोबिटी और गेटिंग रेड बॉल यानि की इवेंट ही आफ्टर ट्रांसफर ओफ ब्लू बॉल यानि की इवेंट ही तो यहां पर बेटा कर दो इसमें हमें रेड कलर की बोल चाहिए टू बैसिक्स जैसे यहां पर रेड के फिर यह और टोटल सीख सब्सक्राइब ही यह वेरी प्रायरी प्राइबिलिट्टी ओगी यह बिप्रायरी हो गई ठीक है जी और यह हमारी कैसी probability है यह conditional है ठीक है जी यह conditional probability है और यह भी conditional है अब टेबल बना लेंगे फ्राइरी probability भी हमारी आ चुकी है अब टेबल बना रहा हुआ है चलिए टेबल बिट बनाने के लिए मैं यहाँ पर लो जी एक लाइन ड्रो कर लेते हैं फेले लो वेटा देख यहाँ पर मैं टेबल बना इस टेबल देख अब सबसे पहले नमर पर आप क्या लिखेंगे यहां पर लिखेंगे और यहां पर लिखेंगे रिवाइशिक्स न्याजिये फाइब यह प्रोबियू लेटी हो बी और यहां कि लिको और दूसरी कंडिशनल कितनी है तू बाइ सिक्स अब निका लिजे जॉइंट जॉइंट प्रॉबिलिटी कैसे निका लेंगे यह होगया ट्वेल बाइ फिफ्टी फॉर और यह होगया टैन बाइ फिफ्टी फॉर कि लोगी इन दोनों का सम कर देंगे तो रिक्वाइड प्रॉबिटी आ जाएंगे सम क्यों कर रहे हैं सम बेटा तब करते हैं जब इवेंड के बेच में क्या होता है और तो यहां पर देखो दो ही है अन्ने कर हां विकल чет करो तो यानिक की हो सकती है या ब्लू तो बिजमें क्या है और ठीक है तो इसलिए नंगे अगयाRP कर रहे हैं कि यानि कि आपका फाइनल आंसर हो जाएगा कि लेवन अपॉन ट्वेंटी से विटा कैंसल हो रही है चल रहे हैं यह हमारा इस तरीक्ते से विटा संब्सक्राइब बताइए क्लियर है से कि वेटा जरूरी नहीं है जैसे इस वेट से एक वॉल निकालनी है तो दो डो अगर निकालनी हो और विदाउट रिप्लेस्मेंट तो कंभिनेशन का यूज़ कर लेंगा और विद रिप्लेस्मेंट वो तो केसी बनाने पड़ेंगे एग ठीक है जी चलिए लो जी आगे मूव करते हैं आग जी बटा देखिए नेक्स सम ये है फ्रॉम द़ फिफ्टी टु प्लेइंग कार्ड़, वन कार्ड इचानीज लोस्ट 52 प्लेइंग कार्ड़ हैं हमारे और उसमें से एक पत्त हमारा गुम हो गया और क्या कहता है फ्रॉम द़ रिमेंग कार्ड़, बाकी बचे हुए इक यावन पत्तों में से एक पत्ता निकला गया, एक कार्ड ही ड्रॉन, वर्ट ही दा प्रोबिएलिटी बतानी है, कि जो आपका पत्ता निकलेगा रिमेनिंग कार्ड में से, वो हर्ट का उना जी, पान का उना जी, पैसे करें गें? सबसे पहले यह नहीं बताइब कि जो पत्ता गुम हुआ वो कौन सा हुआ है तो आप कैसे करोगे यहां पहले लिखोगे टोटल कार्ड्स होगे 52 तो पहले आप लिखेंगे दर लोस्ट कार्ड वावन पत्तों में से जो एक पत्ता गुम हुआ है में भी ऑफ कलब वेटा स्पेड का हो सकता है या फिर वो डायमेंड का हो सकता है या हर्ट का हो सकता है चार पोसिबिलिटी दो सकती है लोस्ट कार्ड में भी ऑफ कलब और स्पेड और डायमेंड और हर्ट तो पहले मैं यह लिख रहा हूं प्रोबबिलिटी ऑफ गेटिंग अगर कलब का पत्ता ग क्लब के कितने पत्ते होते हैं 13 होते हैं तो probability of क्लब कार्ड फ्रॉम प्रॉम हां जुटा क्लब कार्ड के लॉस्ट होने की probability कितनी होगी बताओ इसको मैंने लिख जिया प्रॉम है इस इकलब के बिटा उते 13 थर्टीन वाइफ फिटी तो वन बाइफ पूर आ जाएगा ऐसे स्पेड अगर आपके बावन पत्तों में से एक पत्ता गुम होगा और वो स्पेड का गुम होगी स्पेड का पत्ता लोस्ट हो जाए तो उसकी प्रोबिविटी क्या होगी उसकी भी सेम होगी क्यों बीस पेड के भी 13 कार्ड्स हैं तो यह भी बेटा 13 by 52 यानि की 1 by 4 ऐसे ही प लौक साथा गुम होने की प्रोबिविटी है या या जिती है इन चारों का सं बहुं करणंगे चारों का सम करेंगे फॉर बै फॉर वन आगए तो यह हमारी कौन सी प्रोबिलिटी हो गई जो हमें टेबल में शो करनी है प्राइरी प्रोबिलिटी अब निकालते हैं कंडिशन कंडिशनल प्रोबिलिटी निकालने के लिए एक इवेंट और दिया होगा आपको किया दिया होगहा आप से परोबिलिटी कि सिर्की पुछी हुई है हर्ट कार आने ही बहाएंवन पत्तों मेंसे एक पत्ता गुम होने के बाद बचे हुए क्याओन पत्तों मेंसे जो पत्ता में निकालना है वे हर्ट का बहा तो आप यहां लिखेंगेगे लेट uda cons игр लेट इस आइवेंट ऑफ गेटिंग हर्ट कार्ड आफ्टर लूजिंग वन कार्ड एक पत्ता गुम होने के बाद बचे हुए 51 पत्तों में से हमें हर्ट कार्ड चाहिए तो पहले इसके भी बटब चाहर केस हो सकते हैं सबसे पहले क्या बनेगा पॉर्बिलिटी ओफ इपने का मतलब प्रोबिलिटी ओफ गटिंग दा हर्ट कार्ड अफ्टर लौसी डप्लब कार्ड एड क्या था एवैंट में कोह सा पत्ता गुम हुआ था कलब का अब हमें हर्ट निकालना है चीड़ी का पत्ता गुम होने के बाद हैं अब निकालगें आपको हर्ट का पत्तख अब आदैसे अगर स्पेड का पत्त अगया तो इक्यावन पत्ते बचे उसमें हर्ट के तो तेरा इंगे हमें तो हर्ट चाहिए है तो हर्ट की तो थेर्टी फिफिटी वन यहां आभी 50 बनाए चलिए आगे probability of c upon e upon c इसका मतलब क्या है probability of getting the heart card after losing the diamond card c क्या था c था losing the diamond diamond का पता गुम होने होने के बाद हर्ट का पता हमें निकालना है तो यहां पर देखो यहां अलग आएगा कि पहले जो पता गुम हुआ हो हर्ट का था तो ताश के पत्तों में टोटल तो बिटा रहे गए क्यावन और हर्ट के कितने रहे बारा हर्ट के हमारे तेरा पत्ते होते हैं एक गुम हो जाए तो हर्ट के विटा बारा बच जाएंगे और टोटल रहे गए क्यावन है तो हमें चाहिए हर्ट का तो ट्वेल उपाउन फिफ्टी बन लोग यह मरी कंडिशनल प्रब्रब्स आ अब हम बनाएंगे टेबल प्रैयरी प्रब्स प्रब्स भी आ गई हमारी कंडिशनल भी अब टेबल बना Лेते यहां लिखे प्रियर प्रब्स प्रब्स यांअलिकों ग्च आ हैं wszystkich तो यहां विटा हमारे चार इवेंट थे, इवेंट A, B, C, D लोजिक, A, B, C, D, तो A इवेंट की जो प्रोबबिलिटी है, वो हमारी थी 1x4, B की भी विटा 1x4, C की भी 1x4 और D की भी, तो टोटल हमारा बना रहे हैं, कंडिशनल प्रोबबिलिटी, कंडिशनल प्रोबबिलिटी आपकी यह गई, 13x51, यहां विटा 13x51, 13x51 और लास्ट वाला 12x51, अब मल्टिप्लाइ करतेंगे इनको, मल्टिप्लाइ करके यहां जाएगा 13 अपान 204, यह भी मैटा 13x204, यह भी 13x204 और लास्ट वाला है 12x204, लो जी इनका सभी का सम कर दीगे, इन सभी का सम करेंगे, यह विटा 51x204 और 51x204, यह भी कैंसल हो रहा है, यह विटा हमारा आगया रिक्वाइड प्रोबेबिटी, हाँ जी विटा बताओ, क्लियर है, इस तरीके से आपको यह सम कर देंगे, तो आज जो मैंने टाइप करवाई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्जाम पॉइंट वी से, और जितने भी सम थे, वो सारे कवर अब कर लिए, ठीक है, तो आज की क्लास को विटा यहीं ओवर करते हैं, बाई बाई